Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं नारियल की चटनी, जो कि बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। idli और डोसे के साथ तो स्पेशली ये बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फ्रेश नारियल ले लिया है, उसे बारीक बारीक काट लिया है। हरा धनिया ले लिया है थोड़ा सा। यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ इंच अदरक ले लिया है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे इमली ले ली है ताकि थोड़ी खटास आ जाए चटनी में। दो से तीन हरी मिर्ची ले ली है और दो से तीन चम्मच रोस्टेड चना दाल ले ली है। इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे बिना तेल डाले। बस अब एक मिक्सर का जार ले लिया है और नारियल को डाल देंगे इसमें और बाकी जितने भी हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं ना, वो हम मिक्सर के जार में ऐड कर देंगे। यहाँ पे आ, मैंने फ्रेश कोकोनट लिया है, फ्रेश नारियल लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे सूखा हुआ नारियल भी ले सकते हैं अगर आपके पास ये अवेलेबल ना हो तो। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे नमक ऐड किया है। अब यहाँ पे मैंने आधा कप पानी डाल दिया है ताकि इजीली चटनी पिस जाए और थोड़ी उसकी कंसिस्टेंसी भी एडजस्ट हो जाए। बस यहाँ पे इसको बारीक पीस लेंगे। ये देखिए ऐसे बन के रेडी हो जाएगी। इसको एक बोल में ले लेंगे। अब हम यहाँ पे तड़का रेडी करेंगे। तड़के के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल ले लिया है। एक छोटा चम्मच राई डाल देंगे तेल में। गर्म होने के बाद थोड़ा सा मैंने यहाँ पे जीरा लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे 10 से 15 करी पत्ता ले लिए हैं। ये फ्रेश करी पत्ता है। उसके बाद मैंने दो साबुत लाल मिर्ची ले ली है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे हींग ऐड कर दी है। अब अच्छी तरीके से तड़के को मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे बंद कर देंगे। बस अब ये जो तड़का हमने रेडी किया है इसको चटनी के ऊपर डाल देंगे अच्छी तरीके से और ये चटनी बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। आप इसे idli के साथ खा सकते हैं, इसे डोसे के साथ खा सकते हैं, इसे uttapam के साथ खा सकते हैं। ये बहुत अच्छी लगती है खाने में और बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।